हेलो मेरे एग्जाम वॉरियर्स, मैं Deepa Verma Abhipsa Education For Excellence के इस ई लर्निंग क्लासेस में आप सभी का स्वागत करती हूँ। जैसे कि हम अपने एग्जाम सीरीज में हैं और क्या है, मार्च मिशन की तैयारी में निकल चुके हैं, है ना। तो इसी के आगे हम क्या अपने सामाजिक विज्ञान के अगले अध्याय को देखेंगे। इसमें आपको पिक्चर से देख रहे हैं, समझ रहे, बहुत सारे लोगों के बारे में है, बहुत सारे लोगों का मतलब हम क्या पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर में, समझो जनगणना। जनगणना इट मीन्स मानव संसाधन, है ना। तो इसी चैप्टर को पढ़ने वाले हैं। ये हमारे इकाई छह के अंतर्गत आएगा, जिसमें हमें मानव संसाधन और स्वतंत्र भारत में लोकतंत्र और राजनीतिक संस्थाओं की कार्यप्रणाली, ठीक है। इसमें हम संबंध क्या जनगणना संबंधी सभी का चीजें पढ़ेंगे, जो आपके कितने दो से तीन अंकों में आएगा। सेम चीज यहाँ हम क्या हिंदू कोड बिल, आम सभा क्या हु, कैसे बनी, आ, आम सभा पहला चुनाव क्या क्या हुआ था, भाषीय आधार पर राज्यों का कैसे का संगठन हुआ, इन सब के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो आज के चैप्टर में हम कौन से अपना अध्याय पांच को करने वाले हैं, ठीक है। तो हमारा आज का लेक्चर में क्या पढ़ने वाले हैं, अध्याय पांच मानव संसाधन, जो हमारा कक्षा दसवीं के सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत किसका ज्योग्राफी का पाठ है, ठीक है। इसमें क्या केवल दो से तीन मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, तो मैं झटझट आपके क्वेश्चन बताते जाऊंगी और छोटा छोटा आंसर बताते जाऊंगी कि इसमें एक्चुअली आंसर कैसे लिखना है, ठीक है। तो चलो, क्या है भारत की जनगणना, सेंसस ऑफ इंडिया, ये क्या है, प्रत्येक दस सालों में होते हैं। जैसे पिछला जनगणना कब हुआ था, दो हज़ार ग्यारह में हुआ था, और अभी दो हज़ार इक्कीस की जो जनगणना है उसका अभी पूरे पूरे डेटा आए नहीं है, है ना, क्योंकि क्या है ये जनगणना कार्य अभी चल रहा है, या एक दो सालों में क्या होगी ये पूरी हमें क्या है डेटा एग्जैक्ट मिल जाएंगे, है ना। तो अभी हम जनगणना किसके आधार पर देखेंगे, दो हज़ार ग्यारह के आधार पर, ठीक है। और ये प्रत्येक दस सालों में क्या है जनगणना की जाती है, ठीक है। आपने अपने पुस्तक में जनगणना का इतिहास भी पढ़ा होगा, है ना, लेकिन उससे क्वेश्चन नहीं आते। मैं यहाँ पे उन्हीं क्वेश्चन को डील करूंगी जो आपके आने की संभावना है या जिससे पिछले साल वो क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। तो देखो ये पूरे चैप्टर का सारांश है। इसमें क्या मानव संसाधन पढ़ रहे हैं, उसके बाद जनगणना से होने वाले महत्वपूर्ण आंकड़े, क्या आंकड़े प्राप्त होते हैं भाई, कि भाई क्या, क्या कितनी जनसंख्या है किसी शहर में, गांव में कितने लोग रहते हैं, कितने लोग शिक्षित हैं, महिलाओं की संख्या कितनी है, पुरुषों की संख्या कितनी है, कितने कार्यशील जनसंख्या है, एक जगह में लोगों कितने रह रहे हैं, जैसे जनघनत्व कहते हैं। तो ये सब चीज़ें जानकारी मिलती है। और ये सब जानकारी से क्या इंपॉर्टेंट है, तो सरकार की जो योजनाएं हैं, सरकार को जो संसाधन है उसको सही तरीके से उपयोग करने के लिए, शिक्षा के स्तर, शिक्षा की व्यवस्था करने के लिए, स्वास्थ्य सेवाएं देने के लिए, इन सब के लिए क्या जनगणना के ज्ञात होना बहुत जरूरी है। इसलिए सरकार क्या करती है, प्रत्येक दस वर्षों में क्या करती है, जनगणना करती है, ठीक है। चलो लिंगानुपात वही आ जाता है कि प्रत्येक पुरुषों मेल वर्सेस फीमेल की संख्या कितनी होती है, ठीक है। आयु संगठन कितने, तीन भागों में आयु संगठन को बांटा जाता है। काम और कार्यशील जनसंख्या, जनसंख्या और विकास, कि जनसंख्या और विकास में क्या संबंध है। हमें जनसंख्या बढ़ तो रही है लेकिन उससे विकास का इतना इफेक्ट हो रहा है। हमने अपने संसाधन में विकास में पढ़ा था ना कि कितने ज़्यादा अगर विकास करना है तो क्या है, हमारे संसाधन को ज़्यादा उपयोग करना है। सेम चीज़ है, अगर जनसंख्या बढ़ते जा रही है तो क्या है, हमें विकास के शहर में लोग बढ़ते जाएंगे तो हमें और घर बनाने पड़ेंगे, है ना, ज़्यादा लोग होंगे तो हमें खाद्यान्न की पूर्ति ज़्यादा करनी पड़ेगी, स्वास्थ्य सेवा ज़्यादा देनी पड़ेगी। तो ये क्या है, इफेक्ट क्या होता है विकास पे। इसी के जनसंख्या और गरीबी कि अगर एक ही घर में बहुत जैसे जनसंख्या के बढ़ने से गरीबी कैसे बढ़ती, क्यों? क्योंकि जैसे जन, एक ही घर में बहुत सारे लोग होंगे, है ना, तो क्या होगा, जो एक इंसान तीन लोगों के लिए खाना पका, तीन लोगों के लिए खाने के लायक कमा पाता है, वो क्या करेगा, अब उसको दस दस लोगों को खाना खिलाना है, है ना। आपके कहते हैं अगर पाँच पाँच छः छः बच्चे हैं तो क्या एक को शिक्षा दे सकेंगे दो सौ, लेकिन अगर पाँच पाँच छः छः बच्चे हैं तो सबकी शिक्षा करना, शिक्षा की पूर्ति, स्वास्थ्य सेवाएं, उनकी निजी जो भी आवश्यकता है उसकी पूर्ति करना, तो ये सब क्या होती है, बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता है। इससे क्या वो और आगे हर किसी को शिक्षा नहीं दे पाएंगे, हर किसी को शिक्षा नहीं मिलेगा तो फिर क्या वो, वो क्या फिर बेरोजगार ही रहेंगे, फिर वो क्या छोटे मोटे काम ही करेंगे, तो फिर क्या वो उनकी आय नहीं बढ़ेगी, आय नहीं बढ़ेगी तो फिर क्या हो गया, फिर वो गरीब ही रहेंगे। तो यही क्या होता है, जनसंख्या और गरीबी में इसका संबंध होता है, ठीक है। चलो अब हम अपने चैप्टर पे आते हैं। पहला प्रश्न क्या है, जनगणना में कौन-कौन से आंकड़े प्राप्त होते हैं भाई। ये चा-, 2018 में आया हुआ है, तो क्या-क्या आंकड़े प्राप्त होते हैं भाई आपको बेटा इसे केवल दो से तीन मार्क्स से क्वेश्चन आएंगे, है ना, ज्यादा मार्क्स से क्वेश्चन नहीं आने वाले हैं, तो आपको क्या ज्यादा इसमें ज्यादा कुछ नहीं लिखना, सिर्फ दो से तीन मतलब समझ लीजिए तीस से पचास शब्दों की तैयारी करना है, चार से पांच लाइनों में आपके हर आंसर पूरा जाना चाहिए, उसकी तैयारी आपको करनी है, ठीक है। तो चलो इस प्रश्न को देखते हैं, जनगणना में कौन कौन से आंकड़े प्राप्त होते हैं, है ना। तो जैसे कि मैंने बताया क्या है, भारतीय जनगणना में लोगों की कुल जनसंख्या पता चलती है कि क्या कितने पूरे एक देश में कितने लोग रहे। जैसे हमारे दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार एक सौ इक्कीस करोड़ दो लाख जनसंख्या थी, जो अब बढ़कर क्या है पूरे विश्व के सबसे ज्यादा जनसंख्या वाले देश हो गए हैं हम। उसके बाद महिलाओं और पुरुषों की संख्या पता चलती है कि भाई किसी गांव में महिला कितने हैं, पुरुष कितने हैं, उनका लिंगानुपात कितना है। पढ़े लिखे लोगों की जनसंख्या पड़ती है, जैसे क्या बोलते हैं हम लोग साक्षरता दर कहते हैं। अलग अलग आयु समूह के लोगों की जनसंख्या पता चलती है कि भाई बच्चे कितने हैं, कार्यशील जनसंख्या कितने हैं, वृद्ध कितने हैं। इनसे पता क्या, अगर जब पता है कि हमें बच्चे कितने हैं तो क्या उनके लिए हम नीतियाँ बनाएंगे, शिक्षा का व्यवस्था करेंगे, पोषण आहार देंगे। वृद्ध हैं तो उनके लिए भी पेंशन व्यवस्था करना है, उनके स्वास्थ्य के लिए क्या है शिविर लगाना, ये सब कार्य क्या कैसे करेगी गवर्नमेंट जब तक उनको डेटा ही नहीं मिलेगा। तो ये सब डेटा वो जनगणना कैसे लेती है, ठीक है। कितने लोग किस तरह के पेशे से जुड़े हैं, मतलब लोगों के काम क्या क्या है, पर्टिकुलर उद्योग धंधे में कितने लोग हैं, है ना, खेती कितने लोग कर रहे हैं, खुद का स्वयं का व्यवसाय कितने लोग हैं, कितने लोग किसी फैक्ट्री में काम करते हैं, कितने लोग किसी विदेश में जाके काम कर रहे हैं। इससे पता चलता है कि उनकी आय कितनी है, उनके रहने का स्तर क्या है। तो ये सब जानकारी हमें कहाँ मिलती है, जनगणना से मिलती है, ठीक है। कितने लोग एक जगह से दूसरे जगह अलग अलग कारणों से प्रवास करते हैं, है ना। तो क्या है, लोग क्या है एक जगह से दूसरे जगह काम करने जाते हैं, जैसे हमारे छत्तीसगढ़ के लोग पुणे जाते हैं, बेंगलोर जाते हैं, है ना।
बिहार से लोग हमारे यहाँ काम करने आते हैं जो, ठीक है। तो यही क्या होता है, अलग-अलग लोग क्या है काम के लिए बाहर जाते हैं। तो ये भी पता होना चाहिए कि अगर भाई रायपुर के कितने लोग हैं जो दूसरी जगह काम करने गए हैं, या रायपुर में ऐसे कितने हैं जो बाहर से आके रह रहे हैं। इससे पता चलता है कि यहाँ हमें कितने लोगों के लिए व्यवस्था करनी है और बाहर से लोग आए उनके लिए क्या नीति अपनानी है, ठीक है। इसलिए क्या है सभी आंकड़े क्या है जनगणना में निकाले जाते हैं, ठीक है। तो जनगणना में क्या क्या किए जाते हैं, लोगों की जनसंख्या, महिला और पुरुषों की जनसंख्या, शिक्षा का स्तर, लोग कैसे काम कर रहे हैं, लोगों का एक जगह से दूसरी जगह स्थानांतरण क्या हुआ है, ये सब चीजों की जानकारी कहाँ हमें जनगणना में मिलती है, ठीक है। चलो आगे, कुल जनसंख्या और वृद्धि दर, मतलब अगर क्या है हम जनगणना से क्या पता चलता है कि हमारे देश की कुल जनसंख्या कितनी है ना। तो दो हज़ार जन, 2011 में हुई थी, जिसके अनुसार एक लाख इक्कीस, एक, एक, एक सौ इक्कीस करोड़, एक सौ इक्कीस करोड़ दो लाख लोग थे। कितना? 121 करोड़ 2 लाख की हमारी जन, जनसंख्या थी 2011 में। अब उसको 12 वर्ष बीत चुके हैं, मतलब समझ लो उससे जस्ट दुगने हो चुके होंगे हम, है ना। और वहीं 2001 में 102 करोड़ थी, जिसमें क्या है कितना बढ़ गया था भाई, 19 करोड़ जनसंख्या बढ़ गई थी, लेकिन ये 10-12 वर्षों में और जनसंख्या बढ़ी है, ठीक है। तो ये क्या होती है, जनसंख्या वृद्धि दर होती है, ठीक है। तो ये क्या, इससे क्या पता चलता है कि किसी देश में कितने, कितनी आबादी है और उस देश का विकास किस रूप में जा रहा है, ठीक है। क्योंकि अगर उसकी आबादी उतनी है और वहीं उनकी कैपिटल पर कैपिटा इनकम प्रति व्यक्ति आय अगर दोनों की सही है, मतलब उस देश विकसित है, है ना। लेकिन अगर वहीं जनसंख्या बहुत ज्यादा है लेकिन लोगों की आय बहुत कम है, बल्कि जनसंख्या बढ़ने के साथ लोगों की आय में कमी हो रही है, तो क्या बताती है कि देश विकास नहीं कर रहा है, बल्कि देश में क्या है, आर्थिक संकट है, ठीक है। तो यही होती है जनसंख्या वृद्धि, ठीक। लिंगानुपात क्या होता है भाई कि प्रत्येक हजार पुरुषों में महिलाओं की संख्या कितनी है, ठीक है। मतलब अगर कहीं पे हजार पुरुष हैं और वहां पे 900 महिलाएं होंगी तो वहां का लिंगानुपात क्या होगा, 900, ठीक है। मतलब हजार पुरुषों में 900 महिलाएं वहां रहती हैं, ठीक है। तो क्या है आपको क्वेश्चन है, 2011 में भारत का लिंगानुपात 1940 है, किंतु 0 से 6 वर्ष आयु में यह 914 है। मतलब जो एक बड़े हम देखते हैं लिंगानुपात, मतलब वयस्क नागरिक में तो हम हजार में कितना पाते हैं, 940। लेकिन अगर 0 से 6 वर्ष की आयु के बच्चों को देखें तो इसमें लिंगानुपात होता है 914, मतलब 940 महि-, बड़ी महिलाओं का है, बच्चों में क्या है 914। तो ये क्या बताती हैं भाई, तो पहले आपको क्या लिखना है, लिंगानुपात का अर्थ है। मैं आपको पूरा आंसर पूरा फ्रेम नहीं करके बता रही हूँ, आपको बता रही हूँ कि आंसर कैसे लिखना है। तो आपको अगर लिंगानुपात से आता है क्वेश्चन तो पहले लिंगानुपात का अर्थ लिखना होगा, ठीक है। तो लिंगानुपात का अर्थ क्या होता है, प्रति हजार पुरुषों में स्त्रियों की जनसंख्या कितनी है। सामान्य रूप से किसी स्वस्थ समाज में महिला और पुरुषों की जनसंख्या बराबर होनी चाहिए, बिल्कुल सही बात है, है ना। लेकिन 2011 जनगणना के अनुसार क्या है, हम, हमारे देश का लिंगानुपात 940 है। इसका अर्थ है कि प्रत्येक हजार पुरुषों में 940 महिलाएं हैं, लेकिन 0 से 6 वर्ष की आयु में यह 914 है। तो इसका अर्थ यह होता है कि या तो जन्म के समय बच्चियों को मार दिया जाता है या भ्रूण हत्या कर दिया जाता है, या उनकी स्वास्थ्य सेवाएं उतनी अच्छी नहीं हो पाती हैं कि वो अब आगे बढ़ते तक सस्टेन कर सके, ठीक है। तो आपको ऐसा आंसर लिखना होगा, ठीक है। इसका कारण यह है, या तो जन्म के समय बच्चियां एक वर्ष का आयु पूरी होने से पहले ही मर जाती है या उन्हें जन्म लेने से पहले ही मार दिया जाता है, ठीक है। तो आपको इतना आंसर लिखोगे तो अच्छे आंसर मिलेंगे, अच्छे मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन में चलते हैं। किसी की दे, किसी देश में लिंगानुपात कम होने पर क्या होगा भाई? समाज में असंतुलन हो जाएगा, अपराध बढ़ेंगे, स्वास्थ्य में गिरावट आएगी। तो क्या है लिंगानुपात आपको बता देना है दो तीन लाइनों में, और आपको बता देना कि लिंगानुपात कम होगा तो क्या होगा, समाज में असंतुलन बढ़ेगा, पुरुषों की संख्या ज्यादा हो जाएगी, महिलाओं की जनसंख्या कम हो जाएगी। तो भाई जैसे होते हैं ना आजकल हरियाणा में शादी के लिए लड़कियां नहीं मिल रही हैं, है ना, तो फिर वही क्या होगा, अपराध बढ़ेंगे, दहेज चीजें बढ़ेंगी, है ना, और क्या होगा फिर गलत गलत चीजें होने शुरू हो जाएंगी, बलात्कार होगा, ये सब चीजें क्या होंगी, हमारे देश में क्या होगा, निगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा, ठीक है। आयु संगठन, मतलब आयु संगठन को देखें तो हम तीन वर्गों में बांटते हैं, ठीक है। पहला है बालक, युवा, वृद्ध, जिसमें बालक में पंद्रह वर्ष तक आते हैं, युवा में पंद्रह से उनसठ वर्ष और वृद्ध में साठ। तो इसी को हम सबसे ज्यादा क्या कहते हैं, कार्यशील जनसंख्या, क्योंकि ये वर्ग क्या होता है, ये आश्रित होता है अपनी चीजों के लिए, शिक्षा के लिए क्या होगा, ये इन पर आश्रित होता है, और एक बार वृद्ध होने के बाद भी क्या होगा, ये आश्रित हो जाएंगे। तो किसी भी देश की आर्थिक अर्थव्यवस्था इन पर डिपेंड होती है, युवाओं पर, क्योंकि यही क्या है, काम करते हैं, आय का आय का स्रोत होते हैं, यही कमा कर घर में पैसे लाते हैं। तो पूरे किसी देश की आर्थिक व्यवस्था को पता करना है तो हमें क्या है, युवा जनसंख्या को सही दिशा में लेकर जाना होगा, ठीक है। सर्वाधिक कार्यशील वर्ग कौन सा है भाई, बोलो, युवा वर्ग, कौन से कहां से, पंद्रह से उनसठ वर्ष। अगला देखते हैं काम और कार्यशील जनसंख्या, है ना। चलो हम अपने साक्षरता पे आ जाते हैं। साक्षरता का मतलब अगर कोई भी क्वेश्चन आता है तो आपको पहले क्या बताना है कि साक्षरता दर क्या होती है। जैसे क्वेश्चन है वर्ष दो हज़ार ग्यारह में साक्षरता दर कितनी थी, मतलब सिर्फ आपको दो एक लाइन में साक्षरता दर कितनी थी नहीं बता देना, आपको पहले ये बता साक्षरता दर क्या होती है, मतलब उसकी परिभाषा लिखना है। तो देखो साक्षरता का अर्थ है साक्षर होना, अर्थात पढ़ने और लिखने की क्षमता से संपन्न होना, ठीक है। तो इसको क्या कहते हैं, साक्षर। जो व्यक्ति पढ़ या लिख सकता है, है ना, उसको हम क्या कहते हैं, साक्षर, ठीक है। तो हमारे देश में साक्षरता की परिभाषा यही है कि कोई व्यक्ति कितना लिख और पढ़ सकता है उसको हम क्या कहते हैं, साक्षर कहते थे, ठीक है। तो दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार देखिए तो हमारे देश की साक्षरता दर कितनी थी, चौहत्तर दशमलव शून्य चार। कितनी थी, चौहत्तर दशमलव शून्य चार, ठीक है। ये क्या थी, हमारे देश की साक्षरता दर थी। मतलब प्रत्येक हर घर में तीन व्यक्ति थे जो पढ़े लिखे थे, ठीक है। मतलब हर घर में तीन व्यक्ति ऐसे थे जो पढ़े लिखे थे। लेकिन स्वतंत्रता के बाद जब पहली जनगणना हुई थी तो साक्षरता दर महज अट्ठारह प्रतिशत थी, ठीक, समझ रहे हो। मतलब सौ में से बयासी लोग क्या थे, निरक्षर थे, ठीक है। केवल सौ में से अट्ठारह लोग पढ़े लिखे थे और बयासी लोग ऐसे थे जो निरक्षर थे, ठीक है। जो आज बढ़कर कितनी हो गई, चौहत्तर दशमलव शून्य चार। तो बोलो दो हज़ार ग्यारह में जनगणना कितनी थी भाई, सॉरी साक्षरता दर कितनी थी, चौहत्तर दशमलव शून्य चार। वहीं अगर पुरुषों की बात की जाए तो कितनी थी, बयासी दशमलव एक चार और महिलाओं पैंसठ दशमलव चार छह। बोलो पुरुषों में कितनी थी साक्षरता दर, बयासी दशमलव एक चार, बयासी दशमलव एक चार, आठ दो एक चार, आठ दो एक चार, आठ दो एक चार। महिलाओं में कितनी? छह पाँच चार छह, छह पाँच चार छह। कुल कितनी थी? सात शून्य, सात चार शून्य छह, सात चार शून्य छह, ठीक है। तो इसको आपको याद रखना है और साक्षरता से संबंधित कुछ भी आया तो पहले आपको परिभाषा बता देना है, आंकड़े क्या थे दो से तीन लाइन में बता देना है, तो दो से तीन मार्क्स से बेटा इतना ही लिखोगे आपके मार्क्स हो जाएंगे, ठीक है। तो चलो अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं। आगे, भारत में पुरुषों की तुलना में महिलाओं की साक्षरता दर कम है, इसके क्या कारण है? भाई बहुत सारे कारण है कि समाज में जागरूकता की कमी हो जाती है, लोग अभी भी महिलाओं, महिला शिक्षा को बढ़ावा नहीं देते हैं, स्कूल इतने दूर है कि लड़कियों को भेजना बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि भाई दूर जाएंगी, किस में जाएंगी, आते जाते कुछ हो गया तो माँ बाप को ये डर रहता है, है ना। दूसरा गरीबी के कारण, भाई कि हम इतने सक्षम ही नहीं हो आज के आज के भी ग्रामीण के लोग कि लड़कियों को अच्छी शिक्षा देने के लिए आगे बढ़ा पाए, इसलिए क्या उनका शिक्षा का स्तर कम है। रूढ़िवादिता, अंधविश्वास कि भाई लड़की को पढ़ने भेजेंगे तो वो आगे बढ़ लेके फिर हमको सिखाएगी घर को, उसको तो घर चलाना है, पढ़ने लिखने की क्या जरूरत है, ये अंधविश्वास और रूढ़िवादिता अभी भी बनी हुई है। नज़दीकी शिक्षा केंद्र का ना होना, सहज शिक्षा की अरुचि, मतलब कि भैया शिक्षा ही के नाम पे उन लोग अभी रुचि नहीं जगा पाए हैं कि भाई शिक्षा का क्या महत्व है। अभी भी ग्रामीण क्षेत्र में जैसे आप लोग भी पढ़ते हैं, कहीं पे देखते हैं कि हमारी दीदी लोग ज़्यादा पढ़ नहीं पाते हैं, या जनरली दसवीं बारहवीं के बाद क्या होती है, उनकी शादी कर दी जाती है, फिर उनके बच्चे हो गए, फिर उनकी पूरी लाइफ ऐसे चलती है। बल्कि क्या है, अगर हम पढ़ रहे हैं तो सब में सबको समाज में पढ़ने का हक है। जैसे हमारी क्या है, अभी राष्ट्रपति एक महिला है, है ना, हमारे यहाँ की छत्तीसगढ़ की राज्यपाल महिला है, हमारी वित्त मंत्री महिला है, तो भाई महिलाओं को भी इक्वली राइट है कि वो भी क्या अच्छे जगहों पे जाएं और हमारे बराबर काम करें, ठीक है। घरेलू जीवन यापन की बाध्यता, वैज्ञानिक सोच की कमी, कि सोचते लड़की ज़्यादा पढ़ लेंगी तो ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा, लड़कियों को पढ़ के क्या करना है, घर ही तो चलाना है, शादी कर देना है, तो ये सब चीज़ें ज़्यादा आती है। बल्कि हमें क्या करना है, अगर समाज के दो ही दोनों पहलू है एक ही सिक्के के, एक साइड महिला एक साइड पुरुष, तो दोनों को समान अवसर है शिक्षा के, दोनों को काम करने का समान अवसर है, और समाज में दोनों की सहभागिता भी एक है, है ना। तो आपको ऐसे आंसर लिखने होंगे, ठीक है। तो आप इतना की पॉइंट्स भी लिख दोगे दो, दो से तीन मार्क्स वाले क्वेश्चन में काफ़ी, आपको पूरा इसको लिखना नहीं है, सिर्फ इसको पूरा ऐसा लिख दोगे तो भी आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। आगे जनसंख्या और विकास, जैसे मैंने कहा था ना जनसंख्या और विकास क्या है, तो भाई देखो जनसंख्या बढ़ती जा रही है, है ना, तो हमें विकास भी करना है, लोगों के लिए खाद्यान्न पूर्ति भी करनी है, स्वास्थ्य सेवाएं भी देना है, शिक्षा के अवसर भी देना है, रोजगार भी देना है। तो भाई एकदम से जनसंख्या बढ़ गई है ना, इतने सारे जनसंख्या बहुत ज्यादा बढ़ गई है ना, लेकिन स्कूल एक है, पचास के लोग हैं, अब इस गांव में सौ बच्चे आ गए, कैसे करेंगे भाई, यहाँ तो पचास ही कैपेसिटी है, फिर हमें नया स्कूल लगाना पड़ेगा, है ना। तो फिर क्या हुआ, हमें फिर कुछ संसाधन लगाने हैं, है ना, टीचर और लाने पड़ेंगे, शिक्षा का स्तर हमें बढ़ाना, क्योंकि शिक्षा सबको देनी है। अब ये पचास सौ लोग काम पा, पास होकर निकलेंगे तो इनके लिए कॉलेज की व्यवस्था करना, फिर इनके लिए रोजगार की व्यवस्था करना, तो ये सभी क्या है, संसाधन और विकास दोनों पे क्या इम्पैक्ट पड़ता है, है ना। तो ये अगर पॉजिटिव भी है कि भाई इतने सारी जनसंख्या पढ़ेगी, शिक्षित होगी तो अच्छे काम करेगी, नए रोजगार निकालेगी, देश के विकास में सहायता करेगी। लेकिन वही क्या होती है, खाद्यान्न कमी होती है, अब लोग एक ही घर में बहुत सारे लोग हो जाते हैं तो क्या होता है, वो विकास नहीं कर पाते, क्योंकि पूरा जो उनका आय होता है वो खाने पिलाने में चला जाता है, उनको पूरा हर बच्चे को अच्छी शिक्षा नहीं मिल पाती। तो ये क्या होता है, एक पूरा साइकिल बन जाता है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्या बोला हमने, बढ़ती हुई जनसंख्या ही पूरे विश्व के विकास में बाधक है। क्या आप इस कथन से सहमत हैं? तो भाई आपको कुछ सहमति भी देनी होगी, कुछ असहमति, ठीक है। यहाँ पे बढ़ती हुई है, ठीक है। बढ़ती आबादी से देश में हर स्थान पर भीड़, प्रदूषण, औद्योगिकरण में इजाफा हो रहा है। इससे देश में गरीबी, बेरोजगारी, अपराध, नशाखोरी और भ्रष्टाचार भी बढ़ रहा है। वहीं इस समस्या से पर्यावरण का संतुलन भी बिगड़ रहा है। बिल्कुल, जनसंख्या बढ़ेगी तो क्या होगा, खाद्यान्न समस्या होगी, खा, लोगों को खाने को नहीं मिलेगा, काम नहीं मिलेगा, अपराध बढ़ेंगे, लोग बढ़ रहे हैं, जनसंख्या बढ़ रही है, शहरों में नगरीकरण बहुत, मतलब नगरीकरण हो रहा है तो लोग बहुत ज़्यादा यहाँ आ रहे हैं, लाइफस्टाइल चेंज हो रही है तो घर घर में एसी कूलर आ रहा है, तो इससे क्या हो रहा है, प्रदूषण बढ़ रहा है, पर्यावरण संतुलन बिगड़ रहा है। तो ये सब समस्याएं क्या है, बढ़ती जनसंख्या के साथ हो रही हैं, है ना। तो जनसंख्या वृद्धि के कारण कृषि क्षेत्र में भूमि का विकास, विभाजन बढ़ता जा रहा है। अब एक खेत है, चार बच्चे हैं, फिर वो बटेगा, फिर वो एक एक खेत, फिर उनके दो तीन बच्चे, फिर बटेगा, तो क्या होगा, छोटा छोटा खेत अब क्या हो, बड़ा बड़ा खेत क्या छोटे छोटे पैचेस में बंटने लगा है। बढ़ती हुई जनसंख्या के कारण खाद्यान्न समस्या होने लगी है। बढ़ती जनसंख्या के कारण रोजगार में कमी, अपराध में वृद्धि, नशाखोरी, ये सब चीजें क्या हो रही है, बढ़ती जनसंख्या के कारण हो रही है। तो ये क्या देश के विकास में बाधक है। लेकिन अगर इसको हम दूसरे पहलू से देखें तो ये क्या है, विकास में बहुत ज्यादा सहायक भी है। कैसे भाई, देश के आर्थिक विकास कार्य करके बढ़ती जनसंख्या को प्रभाव को कम किया जा सकता है। मतलब अगर ये बड़ी बहुत सारी जनसंख्या है, उसको आप आर्थिक रूप से क्या करो, डाइवर्ट कर दो। मतलब अगर बहुत लोग हैं, दस लोग हैं, है ना, तो उनको अच्छे काम दे दो। काम देंगे तो क्या होगा, आय ज्यादा होगी, देश की आय भी बढ़ेगी, उनकी आय भी बढ़ेगी। आय बढ़ेगी तो क्या होगा, देश प्रगतिशील होगा, है ना। तो कृषि क्षेत्र में सुधारात्मक उपाय करके अपनाकर उत्पादकता में वृद्धि के प्रयास किए जा सकते हैं। औद्योगिक ढांचे को उन्नत बनाकर देश की उत्पादकता उत्पादकता क्षमता को बढ़ाया जा सकता है। संचार साधनों, परिवहन सुविधाओं को बढ़ाकर देश की आर्थिक स्थिति को सुधारा जा सकता है। तो क्या किया जा सकता है, ठीक है प्रॉब्लम है मानते हैं, लेकिन इसको अगर विपरीत देख दिया जाए, आप अच्छी शिक्षा दो सभी को, अच्छी शिक्षा देंगे अच्छे रोजगार मिलेंगे, अच्छी आय बढ़ेगी, आय बढ़ेगी तो उनके घर जीवन यापन का स्तर बढ़ेगा, देश का विकास होगा। <coughs> संचार साधन अच्छे कर दे तो क्या होगा, लोगों की क्या सोच बदलेगी, लोग और जगह काम करने जाएंगे, तो ये क्या होगा, बढ़ती जनसंख्या कहीं ना कहीं बाधक भी है तो हमारे आर्थिक रूप से क्या होगी, वो सक्षमता को भी बढ़ाती है, ठीक। जनसंख्या एवं गरीबी, जैसे मैंने आपको बताया कि भाई एक ही घर में बहुत सारे लोग हैं <coughs> तो क्या होगा, वो बहुत सारे लोग होंगे तो अगर दो से तीन लोगों की खाना पूर्ति हो सकती है एक जगह से, लेकिन अब छह से सात लोग हो गए तो उनको खाएगा क्या, कमाएगा क्या, है ना। वो उनको खिलाएगा, शिक्षा देंगे, उनकी कपड़े लेंगे, उनको और कोई व्यवस्था करेंगे, नहीं हो पाता <coughs> इसलिए क्या होता है, फिर वो गरीबी का चक्र वैसे ही रहता है, ठीक है।
जनगणना के आंकड़े हमारे लिए कैसे उपयोगी है? <coughs> क्यों उपयोगी भाई? क्योंकि ये देश की उस जनसंख्या को बताती है जिसके लिए हमें एक्चुअल क्या है, काम करना है। अगर ये बताती कि हमारे देश में अमीर कितने हैं, गरीब कितने हैं, तो गरीब कितनी जनसंख्या है जिसके लिए हमें खाद्यान्न की पूर्ति करनी है। जैसे हमारे यहाँ मिलता है ना राशन दुकानों में चावल, तो ये क्या है, गरीबी रेखा वाले को मिलता है, है ना। तो इसे क्या है, सरकार पता कर पाती है कि हमें कितने लोगों को लिए क्या देना है, कौन सी योजनाएं चलानी है, किन के वृद्धों के लिए पेंशन योजना चलानी है, फ्री में शिक्षा कितने लोगों को देनी है, आंगनबाड़ी कितने केंद्र खोलने हैं, तो ये सब क्या है, जनसंख्या से पता चलता है, ठीक है। किसी भी देश के विकास एवं उसके भविष्य की नीतियों के निर्धारण के लिए देश के नागरिकों का सही जनसंख्या पाना पता होना बहुत जरूरी है। नागरिकों की आर्थिक और सामाजिक स्थिति के प्रामाणिक आंकड़े सरकार की मदद करते हैं, अतः भारत में प्रत्येक दस साल में जनगणना की जाती है। शिक्षा का स्तर जानने के लिए, कार्यशील जनसंख्या ज्ञात करने के लिए, ठीक है, अब आ, आ, सरकारी योजनाओं को बनाने के लिए, शिक्षा स्तर जानने के लिए, ठीक है, आ, रोजगार के अवसर प्रदान करने, ये सब के लिए क्या है, शिक्षा का हमें क्या है, जनगणना के आंकड़े पता होना चाहिए। इसलिए क्या है, जनगणना के आंकड़े हमारे लिए महत्वपूर्ण होते हैं, ठीक है। तो बच्चों यही सब आंसर आपको लिखना है और क्या दो दो तीन तीन मार्क्स के ही आने वाले, ठीक है। तो आपको ज्यादा नहीं लिखना है, इतना भी आप क्या है पूरे आंसर इतना भी लिख दोगे ना आराम से मिलेगा। और दो से तीन पॉइंट और जोड़ दो कि शिक्षा का स्तर बेहतर करके उनके लिए शिक्षा व्यवस्था करने के लिए, आंगनबाड़ी खोलने के लिए, वृद्ध लोगों के लिए योजनाएं चलाने के लिए, स्वास्थ्य सेवाओं की पूर्ति के लिए, रोजगार के अवसर प्रदान करने के लिए, ये सब क्या है, हमारे जनगणना के आंकड़े हमारे लिए काम आते हैं, ठीक है। भारत की जनसंख्या घनत्व में इतनी अधिक विविधता क्यों पाई जाती है? मतलब कहीं पे जैसे बिहार में देखोगे तो वहाँ लोग बहुत ज्यादा हैं, वहीं क्या है आसाम में चले जाओगे तो वहाँ के लोगों की हजार किलोमीटर एरिया में क्या होगा, सौ किलोमीटर एरिया में कम लोग रहते हैं। यही क्या होता है घनत्व, कि मतलब पर्टिकुलर से आपके गांव में बहुत ज्यादा लोग हैं, वहीं बाजू वाले गांव में जाओगे तो बहुत कम लोग हैं, तो वही क्या होती है जनसंख्या जन, जनसंख्या घनत्व होती है, ठीक है। तो किसी जगह पे लोग बहुत ज्यादा है या कम रहते हैं, ये किन कारणों पर डिपेंड करता है भाई? भूमि का उपजाऊपन, कि वहाँ की भूमि कैसी है, वर्षा की मात्रा अच्छी होगी तो वहाँ का एटमॉस्फेयर अच्छा होगा, वहाँ खेती अच्छे से होगी, तो भाई खेती अच्छे से होगी तो लोग क्या है खेती करेंगे तो उनका आय का साधन होगा, ठीक है। रोजगार के अवसर जहाँ मिल रहे हैं, जैसे सॉरी बेंगलोर, पुणे जैसे सिटीज में क्या है लोग बहुत ज्यादा क्या है हम हर शहरों से जाते हैं, तो वहाँ का क्या होगा, बेंगलोर, मुंबई हो गया, पुणे, हैदराबाद, ये क्या है इनका जनसंख्या घनत्व तो बहुत ज्यादा है। क्यों? क्योंकि वहाँ रोजगार के अवसर बहुत है। और जहाँ रोजगार के अवसर कम होंगे, जैसे गांव में आजकल सिर्फ खेती कर सकते हो, तो गांव के लोग भी क्या है शहर की ओर आने लगते हैं। तो यही है, जहाँ रोजगार के अवसर होंगे लोग वहाँ क्या होंगे, पलायन करेंगे, ठीक है। परिवहन का उन्नत साधन, अगर भाई आपको शहर, आपके गांव में कोई परिवहन का साधन ही नहीं होगा तो आप एक समय के बाद छोड़ोगे ना, अरे यार मेरे को तो स्कूल जाना है, कॉलेज जाना है, तो अगर आपको कॉलेज करना है इसके बाद, है ना, तो क्या होगा, आपको कॉलेज करने के लिए आपको दूसरी जगह जाना पड़ेगा, लेकिन वहां से कोई बस नहीं है, साइकिल नहीं, तो आप क्या करोगे, आप क्या करोगे, फिर शहर में आके रहने लगोगे। तो इसी कारण क्या है, अगर यातायात के साधन अच्छे होंगे तो वहाँ का जनघनत्व बढ़ता है, ठीक है। औद्योगिक विकास, अगर औद्योगिक वहाँ अच्छा है, जैसे हमारे भिलाई में है, भिलाई बीएसपी है, हमारा सिलतरा हो गया, ये सब जगह क्या है, ये औद्योगिक रूप से समृद्ध है, तो यहाँ लोग क्या ज़्यादा रहते हैं, तो जहाँ औद्योगिकरण अच्छा होता है वहाँ क्या है, लोग अपने आप आते हैं, लोग ज़्यादा आएंगे तो क्या है, जनघनत्व वहाँ का बढ़ जाता है, ठीक है। नगरीकरण वही है, शहरों की ओर आ रहे हैं क्योंकि अच्छी शिक्षा मिल रही है, स्वास्थ्य सेवाएं मिल रही है, अच्छे यातायात मिल रहे हैं, बिजली की सुविधा है, अच्छे खान पान की व्यवस्था है, तो इसलिए लोग क्या है, गांव को छोड़कर अब शहर आते हैं। अब जब लोग एक जगह आएंगे तो वहाँ क्या है, जनसंख्या घनत्व तो बढ़ेगा ही, ठीक है। तो यही होता है, जनसंख्या में इतनी अधिक विविधता पाई जाती है, ठीक है। जनसंख्या विस्फोट समाज के लिए घातक है और कैसे समझाइए, ठीक है भाई। जनसंख्या अगर बहुत ज़्यादा बढ़ेगी तो भाई सभी चीज़ों पे तो इफेक्ट पड़ेगा, किस पे, जैसे संसाधनों पर दबाव पड़ेगा, है ना। हमें अगर सौ लोगों के लिए करना था, अब हज़ार लोगों के लिए व्यवस्था करनी पड़ेगी, लोगों के जीवन यापन स्तर घट गिरावट आएगी, क्योंकि अगर एक पुरुष है जो कमा के ला रहा है, अपने एक बच्चे को पढ़ाने की शिक्षा के लिए वो पूर्ति कर सकता है, लेकिन वही क्या हो गया, दो से तीन बच्चे, तो वो केवल एक बच्चे की शिक्षा पूर्ति कर सकता है, बाकी दो को नहीं करता, तो उनके क्या होगा, जीवन में किस स्तर में गिरावट आएगी। गरीबी का दुष्चक्र, जैसे हम बात कर चुके हैं कि वो गरीब है तो ज़्यादा पढ़ाई नहीं कर पाएगा, अच्छी शिक्षा नहीं दे पाएगा, अच्छी शिक्षा नहीं दे पाएगा, फिर उसके बच्चे गरीब अनपढ़ रहेंगे, अनपढ़ रहेंगे तो अच्छी शिक्षा ग्रहण नहीं करेंगे, अच्छी शिक्षा ग्रहण नहीं करेंगे, अच्छे रोजगार नहीं पाएंगे, रोजगार नहीं पाएंगे तो क्या फिर से वो गरीब रहेंगे, ठीक है। देश को विकास को प्रभावित करेगा, बिल्कुल, कि हमें जो अपने जो पैसे हैं, आर्थिक स्थिति, आर्थिक चीज़ें हैं, विकास करना है, हमें अच्छी टेक्नोलॉजी को लाने में लगाना होगा, अच्छी रक्षा सेवा में लगाना होगा, है ना, नई टेक्नोलॉजी ना संचार सेवा में लगाना होगा। नहीं वहीं अगर ज़्यादा जनसंख्या हो गई तो हमें क्या करेंगे, हमें पूरे लोगों की खाद्यान्न व्यवस्था में लगाना पड़ेगा, स्वास्थ्य सेवा में ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा। इससे क्या होगा, देश के विकास है वो कहीं ना कहीं रुकावट होगी। जनसंख्या में तीव्र गति से वृद्धि होने पर देश के बच्चों, वृद्ध व्यक्तियों की जनसंख्या बढ़ेगी। अब इनकी जनसंख्या बढ़ेगी तो हमें इनके लिए ज़्यादा काम करना होगा। भूजोतों का आर्थिक विभाजन होगा, मतलब अगर खेत है उसके चार बच्चों पर बटेगा, है ना, तो वो फिर चार भागों में बढ़ गया, फिर वो एक व्यक्ति के फिर दो बच्चे हुए, फिर वो बढ़ा, तो क्या होगा, फिर भूजोतों का बड़ा सा जो खेत था वो छोटा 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 करके लास्ट में क्या इतना सही खेत बचेगा। जनसंख्या में तेजी वृद्धि होने पर प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि में धीमी होगी। जैसे अगर एक देश की सौ लोग हैं और वहां के प्रति व्यक्ति हजार है तो कितना, दस रुपए है, लेकिन वहीं अब दो सौ हो गए तो प्रति व्यक्ति कितनी हो जाएगी, पांच रुपए। तो यही क्या हो, प्रति व्यक्ति आय में क्या है, जो वृद्धि होगी वो धीरे हो जाती है, ठीक है। तो ये सब बच्चे आपको क्या है, मानव संसाधन से संबंधित चैप्टर था जिसमें आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने बताया, और इससे ज्यादा बाहर कुछ नहीं आएगा। इसको अच्छे से पढ़ लो, अपने शब्दों में इस चीजों को देख के लिखने की और कोशिश करो, बहुत अच्छा होगा। इससे ज्यादा कुछ भी नहीं आने वाला इस चैप्टर में, इतना ही है। ये आधे घंटे के लेक्चर को भी आप अच्छे से पढ़ लो, सुन लो, एक बार चैप्टर रीड कर लोगे सभी आंसर बन जाएंगे मेरे बच्चों, ठीक है। तो चलो हम अपने अगले लेक्चर में मिलेंगे, तब तक आप अपनी तैयारी अच्छे से करते रहो और रिटर्न प्रैक्टिस बहुत अच्छी करते रहो, ठीक है मेरे बच्चों। बेस्ट ऑफ लक, अगले लेक्चर में मिलते हैं।